हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है nuclear reactor 2020 YouTube channel पे। मेरा नाम है Rajesh Paswan और आज का जो वीडियो है वो नॉर्थ ईस्ट में कोई स्कीम लागू होने जा रही है, one district one product scheme. और ये वीडियो जो है स्टडी आईक्यू की है, तो मुझे किसी ने रिकमेंड किया था कि ये नॉर्थ ईस्ट में कुछ चेंजेस शायद वहाँ पर आने वाले हैं। देखते हैं कैसे हैं, पॉजिटिव चेंजेस हैं कि नेगेटिव हैं, और वो तो वीडियो देखने के बाद ही जो है मालूम पड़ गया। पर वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन हम आप तक टाइम से पहुंचाते रहे। नाउ अब करते हैं वीडियो शुरू, देखते हैं क्या है स्कीम, फिर करेंगे अपनी बातें। वन टू थ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी आईक्यू में। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक सरकार की स्कीम के बारे में। हम लोग बात करने वाले हैं one district one product scheme के बारे में। सरकार ने इस स्कीम को एक्सटेंड कर दिया है पूरे देश के लिए, हर जिले के लिए।
ओके, पूरे देश में हुआ है।
ऑलरेडी सरकार ने सेलेक्ट किए हैं 24 डिस्ट्रिक्ट्स जहां पे प्रोडक्ट्स को डेवलप किया जाएगा और उनको मार्केट किया जाएगा इंटरनेशनली। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्या है हिस्ट्री वन प्रोडक्ट और वन डिस्ट्रिक्ट की, और हम लोग एक व्यापक विश्लेषण करने वाले हैं कि किस तरह से यह स्कीम अगर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इंप्लीमेंट की जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रह पाएगी। ऑलरेडी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में काफ़ी सारी कंप्लेंट्स आती हैं कि वो मेनलैंड से इंटीग्रेटेड नहीं है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, एक्सेसिबल नहीं है, और अगर हम लोग डेवलपमेंट करने जाते भी हैं तो वो सस्टेनेबल नहीं कहलाता है। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में बहुत सारी कंप्लेंट्स आती हैं। तो how can one product one district scheme help the north eastern region would be discussed today. So let us begin. But उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा Facebook, Instagram और टेलीग्राम के चैनल का आईडी सेम है। इसके अलावा स्टडी आईक्यू आपके लिए लाया है कॉम्प्रिहेंसिव प्रीलिम्स का mains programme for UPSC 2021। For more information download the app. साथ ही साथ हमारी यूपीएससी प्रीलिम्स 2021 की टेस्ट सीरीज भी चल रही है जिसके ऊपर डिस्काउंट है, प्लीज अवेल it. तो चलिए सबसे पहले वन प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट या फिर one district one product scheme के बारे में बात करते हैं। इस स्कीम का उद्देश्य यह है कि इंडिजिनस और स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट को एनकरेज करे। और अगर मैं बात करूं इस स्कीम की, केंद्र सरकार ने इसको एक्सटेंड कर दिया है पूरे देश में, लेकिन अगर मैं इसके बैकग्राउंड की बात करूं, सबसे पहले वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को बढ़ावा दिया था, यानी कि उसको इंप्लीमेंट किया था यूपी सरकार ने।
स्कीम तो अच्छी लग रही है।
यूपी ने अपने पूरे 75 डिस्ट्रिक्ट्स में इसको इंप्लीमेंट किया था, जहां पे उनका उद्देश्य यह था कि हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट निकले जिसको हम लोग मार्केट करें, नॉट जस्ट नेशनली इंटरनेशनली भी। तो इस स्कीम को केंद्र सरकार ने एक्सटेंड कर दिया सारे जिलों में इंडिया के।
चलिए सबसे पहले देखते हैं कि यूपी सरकार ने क्या ऐसा किया जिसकी वजह से ये सफल रहा स्कीम। अगर हम लोग यूपी सरकार के टेम्पलेट की बात करें तो उनके one district one product scheme में हम लोग देख सकते हैं चार स्कीम्स उन्होंने लाई थी। एक था common facility scheme. Now common facility scheme में एक कॉमन फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी स्किल्ड वर्कर्स के लिए, लेबरर्स के लिए, आर्टिसंस के लिए और फिर ट्राइबल लोगों के लिए, ताकि वो वहाँ पे आकर अपना प्रोडक्ट डेवलप करे, काम करे। और अगर कोई ऐसा कॉमन फैसिलिटी सेंटर ओपन करना चाहता है, कोई प्राइवेट प्लेयर इंटरेस्टेड है, तो उनको 90% इस प्रोजेक्ट का कॉस्ट मिलेगा सरकार की तरफ से एज एन असिस्टेंस।
ये ठीक है,
इसके अलावा दूसरी स्कीम थी मार्केट असिस्टेंस और मार्केट डेवलपमेंट असिस्टेंस स्कीम। इसमें अगर कोई आर्टिसन है, कोई स्किल लेबरर है, कोई ट्राइबल है जो अपना प्रोडक्ट मार्केट करना चाहता है, जो देश में बताना चाहता है, इंटरनेशनली उसको प्रमोट करना चाहता है, तो वैसे पार्टिसिपेंट्स को फाइनेंशियल असिस्टेंट मिलेगी ताकि वो नेशनल और इंटरनेशनल फेयर्स में जाके अपने प्रोडक्ट्स को बेचे। इसके अलावा एक मार्जिन स्कीम भी चल रही थी, ये तो काफ़ी अंडरस्टैंडेबल है। अगर आप एक प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, अगर आप उसको डेवलप करना चाहते हैं, तो आपको सब्सिडी मिलेगी कुछ मार्जिन तक आपके प्रोजेक्ट कॉस्ट की। इसके अलावा एक स्किल डेवलपमेंट स्कीम भी चलाई थी यूपी सरकार ने, जहां पे आर्टिसंस को सर्टिफाई भी किया जाता सर्टिफाई भी किया जाता था। उसके अलावा रिकग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग मिलती थी, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी कुछ स्किल है करके उसकी रिकग्निशन भी मिलती थी। तो इन चारों स्किल्स की मदद से यूपी सरकार ने काफ़ी सक्सेसफुल बनाया अपना one district one product scheme. काफ़ी सारी सक्सेस स्टोरीज निकली, जैसे कि झांसी से निकली, सहारनपुर से निकली, मुरादाबाद से निकली, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट से बहुत सारे प्रोडक्ट्स निकले जिनके सक्सेस स्टोरीज आर नोन. तो इस सक्सेस को देखकर यूपी सरकार की बुकलेट से उस लीफ को उठाकर सेंटर ने पुश किया अपना खुद का one district one product scheme across the entire country. तो ये already scheme is in operation. Invest India करके एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको जिम्मा दिया गया है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को इंप्लीमेंट करने का। तो ये तो रही न्यूज़। अब हम लोग एक व्यापक विश्लेषण करने वाले हैं कि किस तरह से अगर ये स्कीम अच्छे से इंप्लीमेंट की जाए नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, तो वहां पे ये एक गेम चेंजर बन सकती है। तो चलिए पहले नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के बारे में बात करते हैं।
सुनिए ध्यान से।
नॉर्थ ईस्ट का एक बहुत बड़ा सवाल उठ जाता है। नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया जो है वहां पे आठ स्टेट्स आते हैं, इंक्लूडिंग सिक्किम में बता रहा हूं यहाँ पे eight states which are in a very pristine state, मतलब बहुत ही प्योर स्टेट्स हैं, बहुत कम यहाँ पे पोल्यूशन है, हिमालयन स्टेट्स है, काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट है। लेकिन एक प्रॉब्लम यह है कि 98% यहाँ पे लैंड बॉर्डर है नेबरिंग कंट्रीज के लिए, तो मार्केट काफ़ी इजीली अवेलेबल हो जाएगा अगर यहाँ पे ये लोग प्रोडक्ट्स बना देंगे तो it can be exported to Bangladesh, it can be exported to entire South East Asian region.
लेकिन अगर हम लोग हिस्टोरिकल बात करें तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही है, जोग्राफिकल प्रॉब्लम, क्योंकि हिली रीजन है तो कनेक्टिविटी की बहुत ज़्यादा इशू है, इकोनॉमिकली कनेक्टेड नहीं है मेनलैंड से। एक छोटा सा सिलीगुड़ी कॉरिडोर है जिसको चिकन नेक भी कहा जाता है इंडिया का, उससे कनेक्टेड है, तो मोस्टली कनेक्टिविटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है।
ये शिकायत तो रहती है भाई नॉर्थ ईस्ट वालों को।
अगर, और अगर हम लोग नॉर्थ ईस्ट रीजन की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट की जो नागरिक है वो हमेशा कंप्लेन करते आते हैं कि स्टेप मदरली ट्रीटमेंट होता है मेनलैंड इंडिया से। वो कंप्लेन करते हैं कि यहाँ पे हमारे पास इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, हमारे पास मेनलैंड से कनेक्टिविटी नहीं है, एक स्ट्रेटेजिक चिकन नेक है। अगर कोलकाता से आपको नॉर्थ ईस्ट में जाना है, you have to pass through that Siliguri corridor. इसके अलावा अगर सरकार बहुत बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लाती है तो उस पर भी सवाल उठ जाता है। कई बार सवाल ये उठ जाता है कि ये जो प्रोजेक्ट सरकार ने प्लान किए हैं दे आर नॉट सस्टेनेबल. और फाइनली सवाल उठ जाता है मेनलैंड लीडरशिप के ऊपर, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से उतनी ज़्यादा पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, नॉर्थ ईस्ट से ज़्यादा पॉलिटिकल लीडर्स आए नहीं है, मेनलैंड जो लीडरशिप है they have been giving step motherly treatment to north eastern region again for a very long time. Although पिछले कुछ दशकों में हमने देखा है कि काफ़ी कुछ चीज़ें आई हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग कुछ कर नहीं रहे हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए। ये हम सब जानते हैं कि सरकार ने बहुत सारी स्कीम्स ओपन कर रखी है, जैसे एक एक्ट ईस्ट पॉलिसी, ये तो फॉरेन पॉलिसी है जिसमें हम लोग कहते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन एक पिवट है, एक साइनोजर है, सेंटर पॉइंट है जहां से हम लोग साउथ ईस्ट एशिया की तरफ देखेंगे। इसके अलावा बहुत सारी स्कीम है जैसे कि north east special infrastructure development scheme है, नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल बनाई है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन विजन 2020 दिया है, specifically department of north eastern region बनाया हुआ है। तो बहुत सारी स्कीम्स आई है, लेकिन फिर भी इतने दशकों में डेवलपमेंट क्यों नहीं हुई है? एक मेजर रीजन इस चीज़ का है, एक मेजर रीजन इस चीज़ का ये है कि हर बार एक टॉप डाउन अप्रोच रहा है, मतलब केंद्र सरकार से प्लान आता है और नॉर्थ ईस्ट के लिए वो इंप्लीमेंट किया जाता है, it is never bottom up. तो हम लोग बात करने वाले हैं किस तरह ये one district one product scheme help कर सकता है। अगर हम लोग बात करें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की, तो इसका उद्देश्य क्या है? ये हर एक जिले की जो इकोनॉमी है उनको एनकरेज करेगा, लेकिन एनकरेज किस तरह करेगा? वहाँ के इंडिजिनस और वहाँ के स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट को डेवलप करके हर एक जिले में। तो नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी इस चीज़ से। अगर हम लोग नॉर्थ ईस्ट की बात करें, नॉर्थ ईस्टर्न इकोनॉमी अभी भी मेजॉरिटेरियन एग्रीकल्चर बेस्ड है, अभी भी ट्रेडिशनल क्राफ्ट बेस्ड है। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में हमको हज़ारों ट्राइब मिलते हैं, सब ट्राइब्स मिलते हैं, जिनका मेजर ऑक्यूपेशन या मेजर काम कह सकते हैं कि क्राफ्टमैन और क्राफ्टमैन ट्रेडिशन वो फॉलो करते हैं अभी तक। इनफैक्ट हम लोग कह सकते हैं कि हर जिले में जितने भी ट्राइब ट्राइब रहते हैं उनका कुछ ना कुछ एक स्पेसिफिक क्राफ्ट ज़रूर है, है कि नहीं?
ये एक प्लस पॉइंट भी है।
Absolutely yes.
तो किस तरह से ये new one district one product help कर सकता है? अगर हम लोग वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें तो ये बॉटम अप प्रिंसिपल पे बेस्ड है। बॉटम अप मतलब it starts at the grass root level and goes up, क्योंकि अब सरकार की जो बॉडी है इन्वेस्ट इंडिया, वो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज, लोकल कम्युनिटीज और सिटीजन्स के साथ काम करेगा, उनके खुद के प्रोडक्ट्स को डेवलप करेगा, उनके खुद के प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनली मार्केट करेगा। और सबसे बड़ी चीज़ है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए कि यहाँ पे मार्केट काफ़ी इजीली अवेलेबल है। मैंने आपको बताया कि 98% of north eastern states have a border. तो किस तरह से मदद कर सकते हैं? ये मदद करेंगे बहुत सारी चीज़ों में। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो ट्राइबल कल्चर है, जो लोकल क्राफ्ट है, लोकल ट्रेडिशन है, उसको प्रोटेक्ट भी करेंगे और साथ ही साथ प्रमोट भी करेंगे। इसके अलावा इनकम बढ़ेगी, लोकल एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, और अगर वहीं पे काम मिल रहा है तो ऑब्वियस चीज़ है कि माइग्रेशन भी डाउन हो जाएगा।
हम्म, ये चाहिए वहाँ पर बहुत जल्दी।
तो it is a model of sustainable development obviously. और अगर वहाँ पे स्किल लेबरर्स है, आर्टिसंस है, उनकी स्किल और भी बढ़ेगी। अगर किसी के पास स्किल नहीं है तो वहाँ पे उनकी स्किल भी डेवलप होगी और उनके प्रोडक्ट को अच्छी क्वालिटी भी मिलेगी। अगर वो कुछ गलती कर रहे हैं, अगर उनके प्रोडक्ट में कुछ सुधार ला सक-, लाया जा सकता है तो सरकार उसमें अभी इन्वॉल्व हो जाएगी। साथ ही साथ उनको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की फैसिलिटीज़ दी जाएगी, उनके लोकल प्रोडक्ट्स को बेटर पैकेज करेंगे, बेटर ब्रांडिंग करेंगे और मार्केटिंग करेंगे, ताकि ना सिर्फ नेशनली इंटरनेशनली भी उनको बढ़ाया जाए। साथ ही साथ यहाँ पे कनेक्ट भी हो जाएगा टूरिज्म के साथ, मतलब टूरिज्म और आपकी प्रोडक्ट दोनों को कनेक्ट करके उनको प्रमोट भी किया जाएगा। और सबसे बड़ा जो एडवांटेज रहेगा वो रहेगा बैलेंस डेवलपमेंट, जो मैंने आपको डिस्कशन की शुरुआत में बताया कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से कंप्लेंट क्या आती है कि हमारे यहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, we are considered rather backward in comparison to the mainland. But why? Because there is no balanced development. But now with this one district one product scheme एक बैलेंस्ड डेवलपमेंट मॉडल बन सकता है। तो अगर हम लोग देखें इसका पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, सरकार ने भी इसको आइडेंटिफाई किया है और प्रोग्रेस भी काफ़ी चल रही है। सरकार ने ऑलरेडी स्टेप लिए हुए हैं कि one district one product scheme को नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इंप्लीमेंट करे। इसका जिम्मा दिया गया है इन्वेस्ट इंडिया, जिन्होंने ऑलरेडी स्काउट किया है लोकल कम्युनिटीज, लोकल ऑर्गेनाइजेशंस, ताकि उनके साथ काम करे और ये one district one product scheme को सक्सेस करे। हम आशा करते हैं कि इसकी इंप्लीमेंटेशन भी अच्छे से होगी। और मैं अपना डिस्कशन इस बात से एंड करना चाहता हूं, I want the people from north east who are watching this to comment कि आपके डिस्ट्रिक्ट में क्या प्रोडक्ट है जिसको आप बढ़ावा देना चाहते हैं। What is the product that you want to market nationally और internationally from your district. Please mention the district also and the product also so that everybody can learn about that.
comment section में बताइए।
That's it from my side. Thank you very much. जय हिंद।
ओके, सो ये थी वीडियो और सही में मुझे ये स्कीम जो है काफ़ी अच्छी लग रही है। यूपी में ये काफ़ी सक्सेसफुल रही है, तो अब सेंटर ने यूपी की सक्सेसफुलनेस देख के इसको पूरे इंडिया में ही इम्प्लीमेंट कर दिया है। और सबसे ज़्यादा है नॉर्थ ईस्ट में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ज़्यादा फोकस कर रही है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे मतलब बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो इंटरनेशनली बेचे जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे ट्राइब्स हैं और हर ट्राइब का अपना कल्चर है, अपने अपनी चीज़ें हैं जो वो इंटरनेशनली बेच बेची जा सकती हैं। और ये ऐसी जो ट्राइबल चीज़ें होती है ना वो काफ़ी फैशनेबल और ऐसे शो केस में रखने वाली चीज़ें जो हैं मानी जाती हैं शहरों में। तो उनका जैसे कि इस वीडियो में जो है बताया कि मार्केट भी बहुत ईज़िली अवेलेबल है, क्योंकि चाइना का बॉर्डर, भूटान का बॉर्डर, बांग्लादेश का बॉर्डर, नेपाल का बॉर्डर और म्यांमार का बॉर्डर, फिर जो आगे की जो कंट्रीज़ हैं उन सब का बॉर्डर जो है बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, तो मार्केट अवेलेबल आराम से हो जाएगा। ऊपर से गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा बैक भी कर रही है इसको। गवर्नमेंट जो है वो जैसे कि बताया कि गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल हेल्प भी देगी कि जो एक बंदा है वो अपने अपने प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनली बेच सके। और तो अब गवर्नमेंट की बैकिंग है तो I hope सब कुछ अच्छे से हो जाए और नॉर्थ ईस्ट में ओवरऑल जो है एम्प्लॉयमेंट बढ़े, वहाँ पर वहाँ पर लोग इकोनॉमिकली ज़्यादा स्टेबल हों। और जैसे कि इस वीडियो में भी कहा और काफ़ी हद तक ना मुझे भी लगता है ये आ, कि नॉर्थ ईस्ट में जो है वहाँ पर ज़्यादा डेवलपमेंट इसलिए भी नहीं होती है क्योंकि वहाँ पर जो है पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन थोड़ी वीक है। देखो, मैंने बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं, बहुत सारे लोगों ने मुझे ये कहा है नॉर्थ ईस्ट के कि सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ नहीं करती है। I agree, ठीक है, वो सेंटर गवर्नमेंट जो इससे पहले की थी कांग्रेस की, तो वो लिटरली उन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। आ, सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में नहीं, बहुत सारे इंडिया मतलब बहुत सारे जो इंडिया के पार्ट्स हैं वहाँ पर भी उन्होंने ज़्यादातर ध्यान नहीं दिया। पर अभी की जो मोदी गवर्नमेंट है वो काफ़ी ध्यान दे रही है। और अगर आप सारी स्कीम्स को आप पढ़ेंगे ना तो आपको मालूम पड़ेगा कि जो जो बीजेपी की गवर्नमेंट है वो ज़्यादातर जो है बॉर्डर एरियाज़ पे ध्यान दे रही है, बॉर्डर एरियाज़ को डेवलप करने की वो पूरी कोशिश कर रही है, ठीक है। अ, क्योंकि हमें दो तो हमारे नेबर से हमें ख़तरा है, चाइना और पाकिस्तान, और दोनों के साथ हमारी अच्छी खासी बॉर्डर है, बहुत सारी स्टेट्स जो है बॉर्डर शेयर करती हैं। प्लस बांग्लादेश के साथ हमारा कोई वैसे कोई ख़तरा नहीं है, बांग्लादेश के साथ हमारा काफ़ी फ्रेंडली वो रिलेशन है, बट वहाँ से एक बांग्लादेशी जो इलीगल इमिग्रेंट्स है ना, उसकी बड़ी जो है प्रॉब्लम वो आ, वो रहती है, क्योंकि वहाँ से बहुत सारे इलीगल इमिग्रेंट्स जो है बांग्लादेश में वेस्ट बंगाल में जाते हैं, असम में जाते हैं, त्रिपुरा में जाते हैं, बाकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाते हैं, तो वो भी एक दिक्कत है। तो गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि बॉर्डर वाले एरिया को ज़्यादातर सिक्योर और डेवलप किया जाए। और एक पॉइंट जो इस वीडियो में डिस्कस किया गया कि जो टॉप डाउन यहाँ पर जो है ना सारा प्रोसेस रहता है कि मतलब सेंटर कोई स्कीम निकालेगी नॉर्थ ईस्ट के लिए तो फिर नॉर्थ ईस्ट में वो इम्प्लीमेंट होगी, पर जो बॉटम अप वो जो ये प्रोसेस होता है, जैसे कि यूपी में हुआ, यूपी में ये स्कीम निकाली, वहाँ कामयाब हुई, सेंटर ने देखा और फिर पूरे इंडिया में लागू किया। तो बॉटम अप जिस स्टेट से वो आई है फिर फिर पूरे इंडिया में हुई। पर नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादातर स्कीम जो होती है वो चलती है सेंटर के थ्रू। तो वही बात हो गई कि वहाँ की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन थोड़ी वीक है और ज़्यादा इनोवेटिव नहीं है आ, मेरे ख्याल से, क्योंकि वो आ, वो खुद से कोई ऐसे इनोवेटिव स्टेप्स नहीं लेती हैं, ज़्यादातर रिसर्च नहीं करती हैं कि क्या उनके स्टेट में ज़्यादातर अच्छा है, क्या उनको जो है प्रमोट करना चाहिए कि लोगों को रोज़गार मिले। नॉर्थ ईस्ट से ज़्यादातर न्यूज़ में नहीं आती है। देखो आ, मैं वहाँ की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन को कुछ ख़राब नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, बस मैं ये बोल रहा हूँ कि आपके लीडर्स अगर आपको मेनलैंड इंडिया में या फिर दिल्ली की पार्लियामेंट में ज़्यादातर स्कीम जो है नॉर्थ ईस्ट के लिए नहीं आ रही है, तो वो फिर किसका फेलियर है? आपके लीडर्स का फेलियर है। जो भी आपके सीएम हैं, एमएलए हैं, वो ठीक से अपनी बात वहाँ जो है वो रख नहीं रहे हैं, ठीक है। अब अब देखो जैसे कि ये अभी फार्मर्स प्रोटेस्ट चल रहा है और पंजाब के और जो हरियाणा के जो वो फार्मर्स हैं वो सब के सब दिल्ली पहुंच गए हैं कि नहीं भाई हमें ये लॉ जो है, ये वाला जो बिल है वो फार्मर बिल वो पसंद नहीं है। तो और जो है वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ भी साथ दे रही हैं, ठीक है। तो अब अब सेंटर देखो उनसे जो है बात कर रही है और पूरा रिजॉल्व करने की कोशिश हो रही है। ऐसा कुछ नॉर्थ ईस्ट से मैंने आज तक करते हुए नहीं देखा। वहाँ के जो लीडर्स हैं वो ज़्यादातर बात उठाते ही नहीं हैं। मैंने नहीं सुना कि वहाँ का कोई लीडर है जो एकदम बहुत अच्छे से अपनी बात को वो रख रहा है यहाँ पर वो पार्लियामेंट में।
कि पूरे इंडिया में उसकी बात हो रही है। जैसे अभी फार्मर्स प्रोटेस्ट की बात पूरे इंडिया में हो रही है, ठीक है, वैसे ही नॉर्थ ईस्ट में नहीं होती है, क्योंकि वहाँ के जो पॉलिटिशियन है वो इतने अच्छे से बात रखते ही नहीं हैं, वो पहुँचाते ही नहीं हैं, पता नहीं क्या दिक्कत है। पर एक बहुत बड़ा रोल है वहाँ की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन का कि जो थोड़ी वीक है और पता नहीं कैसे हो रहा है। कोई नहीं, अभी मोदी गवर्नमेंट जो है वो बहुत अच्छे से काम कर रही है, वो बड़े सारी स्कीम्स हैं। मैं थोड़ा ये बहुत ये सब जो है मैं पढ़ता रहता हूँ, तो एक वेबसाइट है नॉर्थ ईस्ट के लिए, स्पेसिफिकली पूरे की पूरा एक डिपार्टमेंट ही सिर्फ जो है वो नॉर्थ ईस्ट के लिए है। तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेंटर की तरफ से कौन कौन सी स्कीम चल रही हैं, कितनी रोड्स बन रही हैं। और एक मैं आपको जो जो है बता दूँ, ये जो चिकन स्नैक है जो 21 किलोमीटर का हमारा छोटा सा एक कॉरिडोर है जो बाकी इंडिया को नॉर्थ ईस्ट से जोड़ता है, अगर एक वही रास्ता है जो हमें नॉर्थ ईस्ट को बाकी इंडिया से जोड़ता है। पर अब गवर्नमेंट क्या कर रही है कि आ, ये वाला प्रोजेक्ट पे बात आ, काम बहुत देर से चल रहा है। वेस्ट बंगाल से लेके म्यांमार तक एक थ्री वे कुछ रास्ता जो है ये वो बना रही है। और उससे क्या होगा कि हम जो है बांग्लादेश को बाईपास करते हुए म्यांमार से होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक कोई पूरा जो है गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रही है, ताकि और ज़्यादा कनेक्टिविटी बढ़े नॉर्थ ईस्ट के साथ। तो काम चल रहा है, ऐसा नहीं है कि भाई सेंटर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। पहले की गवर्नमेंट ने नहीं दिया वो मानता हूँ, पर आपकी गवर्नमेंट तो दे रही है, ठीक है। मैं मैं कोई अब कोई मैं भाई ऐसे मत बोलना कि मैं मोदी का सपोर्टर हूँ, ये ये वो जो फैक्ट है मैं बस वो बोल रहा हूँ। आपको मेरे फैक्ट चेक करनी है तो जाइए गूगल कीजिए और आपको मिल जाएगा, सारा डाटा मिल जाएगा, ठीक है। चलो, और बाकी वो जो क्वेश्चन पूछा था कि आप बताइए कि आपके आ, आ, आपकी डिस्ट्रिक्ट में या फिर आपके लोकेलिटी में ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है जो बहुत अच्छा है और जिसे इंटरनेशनली बेचा जा सकता है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने वीडियो मेरी यहाँ तक देख ली है तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। हम मिलते हैं अपनी अगली वो अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।